अदिकान्स पेरेंट्स की ये सवाल रहता है कि बच्चे NDA की प्रपरेशन कब से स्टार्ट करें NDA की प्रपरेशन स्टार्ट करने का सबसे अच्छा जो समय होता है वो होता है क्लास 10th के जस्पार क्योंकि NDA का examination जो है वो students जब 12th class में study कर रहे होते हैं तब इस examination को दे सकते हैं और चुकि बच्चा जो 12th class में पढ़ाई कर रहा हैं तब NDA का examination दे सकता है तो 10th pass होने के बाद से उसके pass में सिर्फ 15-16 महिने का समय होता है और इस 15-16 मन्स के टाइम में बच्चा बहुत अच्छे से NDA की preparation कर लेता है अब करे बार parents को लगता है करे बच्चे को भी लगता है कि NDA के examination के तयारी क्यों होना 12th pass करके करी जाए तो इसमें एक बड़ा factor जो होता है सबसे बड़े परिशानी जो होती है वो होती है कि age factor कि age का बड़ा limitation होता है साड़े 19 साल joining के time तक आपकी age होना चाहिए तो ऐसे में जब बच्चा 12th pass होकर के NDA के लिए coaching join करता है तो उसके पास समय तो होता है पर उतना समय नहीं होता कि अगर वो एक बार fail हो जाए किसी attempt में वो ना निकल पाए तो उसके पास दूसरा attempt भी हो इसलिए NDA के तयारी का जो best time है वो time है कि आप 10th pass होते ही इस तयारी में लग जाए और जब आप NDA के level से जाकर के preparation करेंगे तो boards के marks में किसी भी तरह की कमी देखने को नहीं मिले क्योंकि आप अलड़ी पढ़ाई कर रहे हैं और NDA के पढ़ाई का 50% पार्ट जो है वो 11-12 ही है तो 11-12 के साथ आराम से NDA के तयारी की जा सकती है जैहिन, थैंक्यू